तो आज DICTIONARY CRASH COURSE का लेक्चर नंबर है ट्वेल्व। तो देखिए इसका फर्स्ट वर्ड है आल्टर। आल्टर एक वर्ब है जिसका मतलब होता है परिवर्तन करना, किसी चीज़ में चेंज करना या चेंज होना। इसकी जगह पे हम ज़्यादातर वर्ड यूज़ करते हैं चेंज, तो हम आल्टर का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए example, Neha altered the fitting of all the dresses. Neha ने क्या की, अपनी सारी ड्रेसेस की फिटिंग को क्या कर दिया, चेंज कर दिया, बदल दिया, उसमें परिवर्तन कर दिया। सब्जेक्ट के जस्ट बाद आ रही है तो वर्ब है ये। सेकंड है एम्बिशन। एम्बिशन नाउन है जिसका मतलब होता है महत्वाकांक्षा, मतलब किसी चीज़ की इच्छा होना। Like it is my ambition to be a good teacher. तो ये एम्बिशन मतलब मेरी इच्छा है, मेरी महत्वाकांक्षा है, ये काम मैं करना चाहती हूँ, तो मैं एक अच्छा टीचर बनने की महत्वाकांक्षा रखती हूँ या मेरी महत्वाकांक्षा है। थर्ड देखिए एम्पल। एम्पल इज अ एडजेक्टिव, तो इसका मतलब है प्रचुर, मतलब कोई चीज़ जितनी हमें चाहिए उससे ज़्यादा होना, जैसे मोर देन एनफ, इनफ से ज़्यादा। इसका एग्जाम्पल है please feel free to invite friends because there will be ample food and drinks at the party. कि तुम बिल्कुल फ्री फील करो क्या करने में, फ्रेंड्स को इनवाइट करने में, क्योंकि वहाँ पे क्या होगा, बहुत सारा फूड होगा और बहुत सारी ड्रिंक होगी पार्टी पे। तो एम्पल मतलब बहुत होगा। फोर देखिए अमेंड। अमेंड एक वर्ब है, तो इसका मतलब होता है संशोधन करना, किसी चीज़ में कोई चेंज करना। जैसे some people want to amend the constitution. कुछ लोग क्या चाहते हैं, कुछ लोग कॉन्स्टिट्यूशन मीन्स संविधान में परिवर्तन करना चाहते हैं या संशोधन करना चाहते हैं, मतलब वो अपनी तरफ से कुछ चाहते हैं कि ये रूल होना चाहिए इसमें या ये रूल नहीं होना चाहिए, इसको हटा देना चाहिए और इसको ऐड कर देना चाहिए, इसी को संशोधन बोलते हैं। फिफ्थ देखिए एम्यूलेट। एम्यूलेट एक नाउन है, इसका मतलब ताबीज, जो लोग गले में पहनते हैं कुछ ताबीज उसको बोलते हैं। तो देखिए इसका एग्जाम्पल है she has worn a amulet in her neck. Sorry यहाँ पे एन आएगा क्योंकि ए है जो वाउल है, तो she has worn an amulet in her neck. तो उसने अपने गले में क्या पहना हुआ है, एक ताबीज पहना हुआ है, यहाँ पे एन आएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको इससे कोई मेरे लेक्चर से हेल्प मिल रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए मोर वीडियोस के लिए। Thank you.